फाइनली दोस्तों एबिडिवलियर्स ने अपने कमबे के बारे में बहुत दी बड़ा डिसीजन जो है वो बता दिया है और आज की वीडियो में हम आपको वही बताने वाले हैं आप इस वीडियो को आखर तक जरूर देखते रहें दोस्तों एबिडिवलियर्स ने 2018 में इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटार्मेंट लिया था जब साथ अफरीका को उनकी बहुत जरूरत थी और उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से रिटार्मेंट लेकर करोडों दिलों को तोड़ दिया था और इंटरनेशनल को छोड़ कर वो डोमेस्टिक पर ही खेलते हुए हमें नजर आ रहे थे लेकिन जब वर्ल्ड कप 2019 का खेला गया उसके लिए साथ अफरीका ने अपने क्रिकेट टीम का अनॉस्मेंट करने ही वाले थे उससे पांच या च्छे गंटे प में जरूरत नहीं है और साथ अफरीका ने एक अवयर्ट को इस को उस वर्ल्ड कप में शामिल नहीं किया जिसी के हमने देखा के वर्ल्ल कप में साथ अफरीका किस तरह बतरीन शिकस्त का सामना किया साथ अथ अफरीका ने अब साथ अफरीका के जो कोच thuносनय मार्क बाउच हैं जो के सिलेक्शन भी के लिए काम आते हैं उनका भी कहना था कि वो एबिडिवलेयर्स को वापस इंटरनेशनल किर्केट में लाएंगे लेकिन में चीज क्या थी कि एबिडिवलेयर्स का खुद का कुछ भी बयान नहीं आ रहा था इस हवाले से लेकिन दोस्तों फाइनली एबिडिवलेयर्स ने अपने कमबेक के बारे में कहा है उनका कहना था कि फिल वक्त उनका जो फोकस है वो सारा का सारा IPL पर है लेकिन उसके बाद उनका जो फोकस में रहेगा कि वो बेट कर साफ़द आफरिका बोड के साथ बाते करेंगे इंटरनेशनल कमबेक के बारे मे और उसके बाद वो इंटरनेशनल क्रिकेट में अपनी वाफ़ी का डिसीशन बताएंगे लेकिन फाइनली दोस्तों, A.B.W.E.R. से ने कुछ तो बात की और उनके बातों से यही लगाए कि वो वाफ़स इंटरनेशनल क्रिकेट में आना चाहते हैं सारा का सारा मामला अब सोट आउट होने जा रहा है और यह A.B.W.E.R.S. के फैंस के लिए सबसे जादा बड़ी खबर जो हम आपके लिए लाए हैं सबसे पेले और सबसे तेज़ आप वीडियो को लाइक जरूर करते जाएं इस वीडियो को जल्दे जल्दे शेयर भी करें दोस्तों यह जो नियूज है वो हम आपके लिए लाएं सबसे पेले और सबसे तेज़ उनका केना था के वो इंटरनेशनल क्रिकेट के बारे में सोच रहे हैं और एक सवाल के जवाब में एक मीडिया के साब्जिरीन से उन्होंने सवाल किया कि वरक लोड आपक पर तक रख जाएगा फिर आप क्या करेंगे उस सवाल के जवाब में अबडिवलेर्स का केना था कि वो मेंटली और फिजीकली इस चैलेंज को लेने के लिए तैयार हैं यानके एबडिवलेर्स इस हवाले से तियार कर रहे हैं कि वो आई पिल के बाद इंटरनेशनल किर्केट में खुद को तियार रखें 2020 वर्ल्ड कप के लिए ये जो नियूज है ये सबसे अच्छी खबर है साउट अफरिका के जो किरकेटर्स के किरकेट के जो फैंस हैं यहां फिर में काऊं किरकेट के जो भी दुनिया में फैंस हैं सब के लिए यह जो निवे यह सबसे अच्छी ख़बर है और दोस्तों यह निव्ज हम आपके लिए सबसे पहले लाएं तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किजिएगा दोस्तों यह अज की वीडियो अमीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेर जरूर कीजिएगा दोस्तों मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाह आफिस